स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, कई दिनों के बाद हम आज वर्ल्ड अफेयर्स के वीडियो को देखने जा रहे हैं, जो इंडिया ने 750 Billion Dollars का एक्सपोर्ट किया है और ये इंडिया की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा है। तो उसी पर प्रशांत सर का क्या कहना है वो हम आज देखने वाले थे। शुरू करते हैं आज का mix reaction.
नमस्कार and I welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan।
नमस्कार।
Now हाल ही में देश के कॉमर्स मिनिस्टर ने एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ दी है देश को कि ओवरऑल हमारे कंट्री के एक्सपोर्ट 750 Billion Dollars को क्रॉस कर चुके हैं।
वाह,
ये एक मैसिव अमाउंट है।
क्या बात है।
अगेन मैं यहाँ पर ये मेंशन कर दूं कि हम यहाँ पर गुड्स और सर्विसेज दोनों की बात कर रहे हैं, जैसे कि विप्रो या फिर इन्फोसिस, टीसीएस जैसी ये आईटी कंपनियां हैं ना, ये अपनी सर्विसेज एक्सपोर्ट करती है।
दोनों,
ये ऐसा तो है नहीं कि कुछ पैक करके सेल करती है, ये जो अपनी सर्विसेज सेल करती है यूएसए को, यूरोप को, उसको भी हम काउंट कर रहे हैं।
हाँ
तो टोटल अमाउंट बन गया ये 750 Billion यूएस डॉलर्स और टारगेट हमारा बहुत हाई है।
हाँ, वाह,
टारगेट देखिए भारत का ये है कि एक दिन हम दो ट्रिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट करेंगे।
टू ट्रिलियन
ये काफ़ी हद तक पॉसिबल है, 2030 तक हो सकता है कि it is very much achievable.
ज़रूर,
और 750 Billion डॉलर से भी ऊपर का जो ये हमारा एक्सपोर्ट है, ये अपने आप में आप देखो तो वन ट्रिलियन डॉलर्स के बहुत करीब है।
वाह,
कुछ ही साल पहले 2020-21 का जो फाइनेंशियल ईयर था, उस वक्त हमारे जो टोटल एक्सपोर्ट थे ये 500 Billion डॉलर थे।
हाँ,
तब से लेकर अब तक जो हमने छलांग लगाई है ना, ये एस्टाउंडिंग है।
हम्म,
और बिल्कुल जो डेटा सामने आया है उसके हिसाब से दुनिया में जो टॉप टेन एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं इनमें भारत का नाम शामिल हो जाएगा।
टू हंड्रेड फिफ्टी बिलियन,
ऑफिशियली अभी ये जो रैंकिंग है ये अपडेट हुई नहीं है क्योंकि बहुत से कंट्रीज का डेटा अभी आना बाकी है। Germany, Japan, Netherlands, South Korea, Italy, France, इनके कितने एक्सपोर्ट्स हुए हैं। मगर मैं वैसे आपको बता दूं, यूएन के हिसाब से 2021 का डेटा अगर हम देखें तो ज़्यादातर जो ये देश है जापान के बाद इनके एक्सपोर्ट्स 700 Billion डॉलर से कम ही रहे थे।
हम्म
तो अगर इनके एक्सपोर्ट्स उतने ही रहते हैं जितने लास्ट टाइम थे, जो मेरे हिसाब से पॉसिबिलिटी है, यूरोप में एक्चुअली ये इकोनॉमी काफ़ी ख़राब चल रही है, तो इनके यहाँ अगर स्थिति ऐसी रहती है तो इंडिया आराम से पांचवें स्पॉट पे आ सकता है।
हम्म, हाँ,
अगेन अपडेट्स की मैं वेट कर रहा हूँ, जब एक बार अपडेट ये हो जाएगी रैंकिंग, उस पर मैं एक अलग से वीडियो बाद में बना दूंगा। मगर एक बार बाकी कंट्रीज को देखो कि वो कहाँ पे खड़ी है। चाइना के टोटल एक्सपोर्ट्स एक साल में होते हैं तीन ट्रिलियन डॉलर के, जितने की ऑलमोस्ट हमारी टोटल इकोनॉमी है उतना चाइना एक्सपोर्ट ही कर देता है दुनिया भर में।
तीन ट्रिलियन,
It is quite a lot.
हाँ,
फिर आप देखो यूएसए, यूएसए के 1.7 ट्रिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट हैं। मैं आपको बता दूं आने वाले 10 साल के अंदर अंदर इंडिया यूएसए को ओवरटेक कर देगा एक्सपोर्ट के मामले में।
वाह,
जो ट्रेजेक्ट्री चल रही है आराम से हम ऐसा कर सकते हैं।
हाँ,
जर्मनी, यूएस दोनों को हम ओवरटेक कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है।
कि इस साल या अगले साल हम जापान को तो ओवरटेक कर ही ले।
जापान।
ना मैं आपको बता दूं, ये मैसिव इकोनॉमीज हैं, इन कंट्रीज के आगे छलांग लगाना, इनको बीट करना एक बहुत बड़ी बात है।
नाइस। हम्म
और आप 750 बिलियन डॉलर्स को अगर कंपेयर करोगे कई देशों की जीडीपी से, नॉमिनल जीडीपी की मैं बात कर रहा हूं, तो आप नोटिस करोगे ये अमाउंट स्विट्जरलैंड की जीडीपी, पोलैंड की जीडीपी, अर्जेंटीना, स्वीडन, ये जो इंपॉर्टेंट देश है, इनकी टोटल जीडीपी से भी ज़्यादा आपको मिलेगा।
बिल्कुल सही। वाह।
स्विट्जरलैंड की जीडीपी ऑफकोर्स यहाँ पे आप देख पाओगे करीब 800 बिलियन डॉलर्स आपको दिख रही होगी, मगर रिसेंटली जो क्रेडिट सुइस का इशू आया है उसकी वजह से माना जा रहा है कि आने वाले सालों में इनकी जो इकोनॉमी है थोड़ी बहुत श्रिंक भी कर सकती है। और हाँ, इस लिस्ट में वैसे आप बांग्लादेश देख पाओगे, पाकिस्तान को मैंने यहाँ पर मेंशन किया नहीं है क्योंकि again it is like beating a dead horse.
हम्म।
Pakistan के नंबर्स बहुत ज़्यादा खराब है।
हाँ। <laughs>
इंडिया के टोटल एक्सपोर्ट्स आप अगर मान लो तो पाकिस्तान जैसी इकोनॉमी दो बार हम एक्सपोर्ट कर दे तो जाके नंबर कंप्लीट होते हैं। मगर यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हमें क्या लेना देना अर्जेंटीना से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, ये जो 750 बिलियन डॉलर का आंकड़ा है इससे हमें क्या फ़ायदा?
वाह। हाँ।
सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है रुपी स्ट्रांग हो रहा है और स्ट्रांग इन द फ्यूचर होगा।
स्ट्रांग हो रहा है।
इंडियन रुपी के बारे में प्रेडिक्शन ये कर रहे थे ज़्यादातर इकोनॉमिस्ट कि सिंस भारत का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, मतलब कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बीच का जो डिफरेंस है ये बढ़ता जाएगा, भारत के एक्सपोर्ट्स इतने होंगे नहीं तो रुपी की वैल्यू गिरेगी, रुपी आराम से 85 के आसपास आ सकता है।
हम्म।
मगर जो भारत के रिकॉर्ड तोड़ एक्सपोर्ट्स के नंबर सामने आ रहे हैं उससे एक बात साफ पता लग रही है कि रुपी रिवर्स गियर में जाने वाला है। रुपी बहुत ही जल्द आपको 80 रुपीस पर डॉलर के हिसाब से दिखेगा और उसके बाद कोई बड़ी बात नहीं है, ये और स्ट्रांग होता जाए क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में भारत जितना एक्सपोर्ट करेगा रुपी की डिमांड उतनी ज़रा बढ़ेगी।
स्ट्रांग होगा। नाइस।
इंटरेस्टिंगली ये सब एक ऐसे टाइम में हो रहा है जब दुनिया भर में ज़्यादातर इकोनॉमीज स्ट्रगल कर रही है, बैंक्स कोलैप्स कर रहे हैं और यूएस डॉलर मजबूत हो रहा है।
डाउन जा रहे। हाँ।
ऐसे टाइम में ये सब अचीव करना एक रिमार्केबल बात है। अब यहाँ पे आप कहोगे मगर इंडिया के एक्सपोर्ट्स इतने ज़रा बढ़ कैसे गए? इसके कई रीजन है। एक रीजन तो ये है कि एप्पल, सैमसंग के जो बहुत सारे फोन्स अब इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहे हैं ना, ये अमाउंट हम इसमें काउंट कर रहे हैं एक्सपोर्ट्स में, क्योंकि अब बहुत सारे फोन्स हैं जो दुनिया भर में सेल होते हैं जहां पर मेड इन चाइना या फिर असेंबल्ड इन चाइना की जगह असेंबल्ड इन इंडिया लिखा होता है, तो वो ऑब्वियसली इंडिया के एक्सपोर्ट में काउंट हो गया।
Made in India. Nice.
उसके अलावा अब हम ये काम कर रहे हैं कि जो भी हम प्रोड्यूस कर रहे हैं ना, उसके स्टैंडर्ड्स जो हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मैच कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम क्वालिटी ही इंप्रूव कर रहे हैं।
वाह।
देखिए कई चीज़ें होती है कि उसका वेट, जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हो उसका वेट, उसमें कितनी आप मिक्सिंग करते हैं, ये सारी चीज़ें इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ हार्मोनाइज होना चाहिए।
मैटर करती।
अब फॉर एग्जाम्पल ये आप देख रहे हो ये कंटेनर है, बड़ी बेसिक बात कर रहा हूँ, ये कंटेनर ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं एक्सपोर्ट्स के लिए।
हम्म। हम्म।
अब इन कंटेनर्स का जो साइज़ है, जो डायमेंशंस है ना, वो भी हमने काफ़ी जगह चेंज किए हैं इंटरनेशनल पोर्ट्स के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, ताकि वो भी इंडिया का सामान परचेज करने में इंटरेस्टेड हो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इन पर भी हमने ध्यान दिया है, जिसकी वजह से इंडिया के एक्सपोर्ट्स बढ़े हैं।
हाँ। लॉजिस्टिक्स।
फिर देखो, हमने जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किए हैं कई कंट्रीज़ के साथ, फॉर एग्जाम्पल यूएई के साथ इंडिया का जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ये एक बहुत ही ज़्यादा फायदे का सौदा साबित हुआ है।
हाँ।
इंडिया के जो एक्सपोर्ट्स हैं यूएई को, ये 32 बिलियन डॉलर्स क्रॉस कर जाएंगे इस फाइनेंशियल ईयर में, बहुत बड़ा अमाउंट होता है। फिर इस सब के अलावा कई सेक्टर थे जहां पर हम एक्सपोर्ट्स ना के बराबर करते थे, वहां पे हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं।
हम्म। डिफेंस।
डिफेंस क्षेत्र में अगर हम देखें तो हमारे एक्सपोर्ट्स अब चौदह हज़ार करोड़ के आसपास पहुंच चुके हैं और 2026 तक हमारा मानना यह है कि चालीस हज़ार करोड़ के एक्सपोर्ट्स हम कंप्लीट कर देंगे।
वाह।
ऑफ कोर्स ये एक बहुत ज़्यादा छोटा परसेंटेज है 750 बिलियन डॉलर में, मगर एवरी ड्रॉप काउंट्स।
क्या बात है।
बेसिकली हो क्या रहा है कि कई सेक्टर जहां पर हमारी परफॉर्मेंस बहुत कम थी वो भी थोड़ा-थोड़ा योगदान दे रहे हैं, जिससे ओवरऑल एक बड़ा अमाउंट सामने आ रहा है।
यप। ज़ीरो था। हम्म।
और अब आप पूछोगे ये सब तो ठीक है, मगर इसके आगे एक ट्रिलियन दो ट्रिलियन यहाँ तक कैसे जाएंगे?
हेल्प होती है।
देखिए रास्ता बहुत ही सिंपल है, हमें फोकस करना है बेटर ट्रेड एग्रीमेंट्स पर।
हम्म।
भारत बहुत ही जल्द फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर देगा यूके, यूरोपियन यूनियन, कनाडा और इसराइल के साथ।
एग्रीमेंट। कनाडा।
जो सफलता हमको मिली है यूएई के एफटीए के साथ और इवन मैं कहूंगा ऑस्ट्रेलिया के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साथ, अगर वैसी सफलता हमको मिलती है UK, European Union, Canada, Israel में, दिस विल बी ट्रिमेंडस।
नाइस।
इन्हीं कंट्रीज के साथ जो हमारा ट्रेड है आराम से हमारे टोटल एक्सपोर्ट्स को वन ट्रिलियन डॉलर्स तक ले जाएगा। It is very much possible.
Nice.
European Union के साथ जो हमारा एग्रीमेंट होगा ये सबसे बड़ा होने वाला है, इट विल बी मैसिव। और उसी के साथ साथ मेरा ये मानना है कि सरकार को एक बात प्रमोट करनी चाहिए हमारे देश के बिजनेसमैन एक्सपोर्टर्स को कि जिन देशों के साथ भारत एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रहा है उन्हीं को आप ज़्यादा एक्सपोर्ट करिए, उनको आप प्रायोरिटी दीजिए।
हाँ। ट्रू।
एक्चुअली ओवरऑल अगर हम बात करें ट्रेड की, इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों, ये ज़्यादातर उन्हीं कंट्रीज के साथ होना चाहिए जिनके साथ हम एफटीए साइन कर रहे हैं। और ये नॉलेज जितनी हम इंडिया में फैलाएंगे, बिजनेसमैन को प्रोत्साहित करेंगे कि आप देखिए यूरोप की तरफ या फिर यूएई के साथ ट्रेड करिए, ज़्यादा आपको इंपोर्ट चाइना से करने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
तो इवेंचुअली आप देखोगे चाइना के साथ भी जो हमारा एक मैसिव ट्रेड डेफिसिट है ये भी कम होगा। तो अभी के लिए मैं कहूँगा एक बड़ी अचीवमेंट है ये, मगर जो हमने टारगेट रखा हुआ है ये बहुत बड़ा है।
वो भी कम हो गए।
आने वाला रास्ता काफ़ी कठिन होगा, काफ़ी लंबा होगा, but together we can accomplish it.
hmm.
पता चला कि इंपोर्ट में हमारा कितना है, कितने बिलियन डॉलर्स का माल हम इंपोर्ट करते हैं।
वो तो उन पर होगा। हम्म।
उससे आइडिया आएगा कि मिनिमम उतना तो करना ही है उससे ये हो जाए कि आपका ना सरप्लस हो रहा है ना डेफिसिट हो रहा है, आप वहीं पर ही हैं।
इक्वल हाँ। बिल्कुल।
वो क्या था वो देखना था, इंपोर्ट कितने हैं।
हम्म।
750 बिलियन एक्सपोर्ट है, दैट्स फाइन, इंपोर्ट कितने हैं, लेट्स होप कि ज़्यादा डिफरेंस ना हो।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। प्रशांत सर की हर वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और लेटेस्ट जो न्यूज़ है या कुछ इवेंट्स होते हैं उस पर वो हमेशा हमें खबर देते रहते हैं, तो उनका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनको ज़रूर फॉलो कीजिए। और जहाँ तक बात रही हमारे एक्सपोर्ट्स की, जो 750 बिलियन पहुँच गए हैं, तो ये बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है हमारे के लिए, देश के लिए। और जो 500 बिलियन हो हुआ करती थी वो आज सीधे जंप करके 750 बिलियन तक पहुंच गई है, तो ये एक बहुत ही अच्छा अचीवमेंट है। और जिस तरीके से हमारे यहाँ के बिजनेसमैन और जो पब्लिक का सपोर्ट है और जिस तरीके से हमारी गवर्नमेंट भी बाकी देशों के साथ जिस तरीके से संबंध बना रही है, तो ये तो टू ट्रिलियन तक पहुंचने में बहुत ही ईजियर हो जाएगा। अगर गवर्नमेंट और जो पब्लिक का सपोर्ट बराबर से नहीं होता तो यहाँ तक पहुंचने में बहुत ही कठिनाई होती है, लेकिन जब सब मिलके काम कर रहे हैं तो ये थोड़ा इजी हो जाएगा हमारे देश को टू ट्रिलियन का एक्सपोर्ट तक ले जाने के लिए। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।